हेलो बच्चों, आई होप आप सभी ने पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी। तो आज मैं लेके आई हूँ Science का क्लास सेवेंथ का first chapter Nutrition in Plants. इसमें सबसे पहले तो हम जानेंगे न्यूट्रिशन क्या होता है। तो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स फूड इनटेक करते हैं और उनको जब यूटिलाइज करते हैं तो उससे उनको न्यूट्रिशन मिलता है। आपने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था, क्लास सिक्स में भी पढ़ा था कि Carbohydrates, fats, vitamins, minerals, proteins, ये सभी न्यूट्रिएंट्स हमको फूड से मिलते हैं। तो न्यूट्रिशन के बेसिस पे जो है ऑर्गेनिज्म को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है, जिसको हम मोड ऑफ न्यूट्रिशन बोलते हैं। मींस वी कैन से कि two modes of nutrition are there, और मोड्स के अकॉर्डिंग ऑर्गेनिजम्स को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, Autotrophs एंड Heterotrophs. Autotrophs वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि अपना फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। और कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, जैसे कि आपने पढ़ा था Photosynthesis प्रोसेस कि प्लांट्स जो हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के प्रेजेंस में और सनलाइट के प्रेजेंस में Photosynthesis करते हैं और फूड प्रिपेयर करते हैं। और उसके बाद ये इसको यूटिलाइज भी करते हैं अपने बॉडी फंक्शनिंग के लिए, और उसको एक्सेस फूड जो होता है वो उसको डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में स्टोर करते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं वो कहलाते हैं Autotrophs. और इनके एग्जाम्पल कौन है? प्लांट्स। और अदर एग्जाम्पल भी हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो केमिकल प्रोसेस के थ्रू जो है फूड प्रिपेयर करते हैं। वो डिफरेंट मोड, वो डिफरेंट एनिमल्स के बारे में हम अलग से डिस्कस करेंगे। देन दूसरा पार्ट आता है Heterotrophs. Heterotrophs वो होते हैं जो फूड के लिए Autotrophs के ऊपर डिपेंड करते हैं, मींस वो अपना फूड प्रिपेयर नहीं कर सकते, तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं फूड के लिए। ऐसे ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं Heterotrophs. मींस Heterotrophs बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं जो डायरेक्टली प्लांट्स को खाते हैं, तो वो तो डायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। लेकिन कुछ कार्निवोर एनिमल हैं जैसे लॉयन, टाइगर, ये मीट ईटर्स हैं, मीन्स ये Heterotrophs को खाते हैं। लेकिन Heterotrophs जो जिस पर्टिकुलर हेट्रोट्रॉप को वो खा रहे हैं वो किस पे डिपेंड है? प्लांट के ऊपर। तो बेसिकली वो किस पे डिपेंड है? प्लांट्स के ऊपर डिपेंड है फूड के लिए। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते वो कहलाते हैं Heterotrophs. Photosynthesis process food making process होती है प्लांट के अंदर, जिसमें प्लांट्स इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की प्रेजेंस में जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सनलाइट के प्रेजेंस में फूड प्रिपेयर करते हैं, तो ये प्रोसेस आपकी कहलाती है Photosynthesis. तो Photosynthesis प्रोसेस क्या होती है? फूड मेकिंग प्रोसेस होती है जिसमें कि ग्लूकोज के फॉर्म में प्लांट्स फूड प्रिपेयर करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सनलाइट का यूज करके, और ये in the presence of chlorophyll की Photosynthesis प्रोसेस जो होती है वो क्लोरोफिल के प्रेजेंस में ही होती है। मींस क्लोरोफिल होने की वजह से ही प्लांट के अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि ये फोटो एनर्जी का यूज करके फूड प्रिपेयर कर सके, मींस ग्लूकोज फॉर्म कर सके। तो आप रिएक्शन देख पा रहे होंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड जब वाटर से कंबाइन होती है तो ये सनलाइट के प्रेजेंस में और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में एक दूसरे से कंबाइन होते हैं और ग्लूकोज फॉर्म करते हैं और ऑक्सीजन फॉर्म करते हैं, जो कि एयर में, ऑक्सीजन क्या होती है, एयर में चली जाती है और ये ग्लूकोज Carbohydrate के फॉर्म में फूड जो है वो प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स के अंदर स्टोर हो जाता है। तो ये कैपेबिलिटी की फोटो एनर्जी का यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कंबाइन करके फूड प्रिपेयर करना और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करना, ये जो है, ये जो कैपेबिलिटी होती है ये सिर्फ प्लांट्स के अंदर होती है। Heterotrophs के अंदर ये कैपेबिलिटी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर क्लोरोफिल नहीं प्रेजेंट होता है। तो ये आपको याद होगा कि रेस्पिरेशन प्रोसेस, ये जो आपकी Photosynthesis है, ये रेस्पिरेशन प्रोसेस की जस्ट उल्टी है। आपने जब रेस्पिरेशन प्रोसेस पढ़ा था तो आपने देखा था कि ग्लूकोज जब ऑक्सीजन से कंबाइन होता है, मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ग्लूकोज जब बर्न होता है तो क्या होता है, एनर्जी फॉर्म होती है। हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है कि हमारी बॉडी में जब फूड के फॉर्म में ग्लूकोज जाता है तो वो ग्लूकोज क्या करता है, ग्लूकोज से हमको एनर्जी मिलती है। तो वो कैसे मिलती है कि जब ग्लूकोज ऑक्सीजन से कंबाइन होता है या ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब ग्लूकोज बर्न होता है तो उससे क्या होता है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है। तो आप देख रहे हैं जस्ट उसकी उल्टी रिएक्शन ये है, ठीक है। प्लांट्स उसका जस्ट उल्टा रिएक्शन कर देते हैं और फिर से वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और सनलाइट मतलब फोटो एनर्जी का यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर कंबाइन करके ग्लूकोज फॉर्म कर देते हैं और ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस करते हैं जो कि एयर के अंदर चली जाती है। और ये दोनों ही चीजें क्या हैं, वो रेस्पिरेशन प्रोसेस के लिए रिक्वायर्ड हैं प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के लिए। और ग्लूकोज क्या है, एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए रिक्वायर्ड है जो कि प्लांट्स और एनिमल्स दोनों ही यूज करते हैं, ठीक है। दोनों ही रेस्पिरेशन प्रोसेस करते हैं और रेस्पिरेशन प्रोसेस में उनको एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट होती है और ग्लूकोज को वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करते हैं जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है और energy produce. Conditions necessary for photosynthesis में हम देखेंगे कि किस तरीके से प्लांट्स जो हैं गैसियस एक्सचेंज करते हैं, मींस कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। वाटर कहाँ से उन्हें मिलता है, क्लोरोफिल उन्हें कैसे मिलता है और सनलाइट का यूज वो कैसे करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है how the plants obtain carbon dioxide for photosynthesis. Plants को कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से मिलती है? तो ऑब्वियस सी बात है कि एयर से मिलती है, लेकिन ये इसका इंटेक कैसे करते हैं इसको देखेंगे। जैसे कि हम ऑक्सीजन जब लेते हैं तो हम अपने नोज के थ्रू लेते हैं, वो ऑक्सीजन एयर जो है हमारे नोज के थ्रू होते हुए लंग्स में जाती है और उसमें से ऑक्सीजन गैस ले ली जाती है। तो वैसे ही प्लांट्स के अंदर क्या होता है, स्मॉल पोर्स होते हैं जिसको हम स्टोमेटा बोलते हैं। और स्टोमेटा में क्या होते हैं, टू गार्ड सेल्स होते हैं। अभी हम उसका स्ट्रक्चर देखेंगे कि उसमें टू गार्ड सेल्स होती हैं जो कि ओपन और क्लोज होती हैं, जिससे क्या होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है। गैसियस एक्सचेंज का मतलब क्या हुआ कि ये कार्बन डाइऑक्साइड इनटेक करते हैं और जब इनमें Photosynthesis प्रोसेस हो जाती है तो एंड प्रोडक्ट के फॉर्म में ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो ये दोनों ही क्या है, गैसियस एक्सचेंज प्रोसेस है। और ये गैसियस एक्सचेंज प्रोसेस ये किसके थ्रू करते हैं, स्टोमेटा के थ्रू करते हैं। और स्टोमेटा में क्या होती है, टू गार्ड सेल्स होती हैं जो कि ओपन और क्लोज होती हैं, जिसकी वजह से ये गैसियस एक्सचेंज कर पाते हैं इजीली। तो ये स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं कि ये गार्ड सेल्स हैं, ये आप देख रहे हैं ये गार्ड सेल्स हैं, ये ये आपका स्टोमेटा है, ये जो लीफ की सरफेस के प्रेजेंट होते हैं। और ये गार्ड सेल है, ये एक गार्ड सेल है, ये दूसरी गार्ड सेल है। ये ऐसे जब ओपन होते हैं तो इस तरीके से गार्ड सेल्स फैल जाती हैं, तो ये पोर ओपन हो जाता है और इस तरीके से ये इसका पोर क्लोज हो जाता है। जब क्लोज होता है तो क्या होता है, ये थोड़ा सा श्रिंक हो जाती हैं ये गार्ड सेल्स, जिसकी वजह से ये स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं। तो स्टोमेटा जब ओपन होते हैं तो ये गैसेस को रिलीज कर देते हैं या फिर गैसेस को एब्जॉर्ब कर पाते हैं, और जब क्लोज हो जाते हैं तो इसमें से कोई गैसेस एक्सचेंज नहीं होता है। तो ये ओपनिंग और क्लोजिंग प्रोसेस के थ्रू ये गैसेस एक्सचेंज करते हैं। फिर आते हैं हम लोग next, how plants obtain water for photosynthesis. तो आप सभी को पता है कि रूट्स जो है वाटर एब्जॉर्ब करती हैं। तो होता क्या है कि रूट्स जो है वाटर और मिनरल, वाटर में घुला हुआ मिनरल वो एब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से, और ये रूट्स के अंदर रूट से लेके स्टेम तक और Leaves तक, मतलब हर एक स्टेम में हर एक ब्रांच और उसके अंदर प्रेजेंट Leaves सभी के अंदर पतली पतली वेसल्स होती है। मतलब रूट से स्टार्ट होकर स्टेम में होती हुई, ब्रांचेस में होती हुई और Leaves तक ये वेसल्स जो है प्रेजेंट होती हैं और एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती हैं, जिसकी वजह से रूट से जो वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब किया जाता है वो टिप पार्ट तक, प्लांट के टिप पार्ट तक, अपर टिप पार्ट तक पहुंचता है। और इस तरीके से वेसल्स के थ्रू, पतली पतली वेसल्स होती हैं, मतलब पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है, बहुत पतला होता है, जिसकी वजह से प्रेशर उसमें जनरेट होता है। और जैसे आप वाटर स्ट्रॉ से खींचते हैं तो ये स्ट्रॉ का काम कौन करता है, स्ट्रॉ को खींचने का काम कौन करता है, सन करता है। सन जो है वो वाटर को एब्जॉर्ब करता रहता है, मतलब उसमें ट्रांसपिरेशन जो प्रोसेस होता रहता है, तो ट्रांसपिरेशन प्रोसेस के थ्रू वेसल्स के अंदर एक प्रेशर जनरेट होता है, जिसकी वजह से रूट से टिप तक वाटर एब्जॉर्ब होता रहता है। और जो वेसल्स होती हैं, जो पतली पतली वेसल्स होती हैं, जिसकी वजह से वाटर जो है एब्जॉर्ब होता है, पूरे प्लांट में पहुंचता है, उनको हम जाइलम बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से वाटर रूट से स्टेम और स्टेम से ब्रांचेस, ब्रांचेस से लीव्स, हर एक पार्ट तक ये वाटर पहुंचता है पतली पतली वेसल्स के थ्रू, जिनको हम जाइलम बोलते हैं। उसके बाद role of chlorophyll in photosynthesis. Chlorophyll का क्या रोल है Photosynthesis में? तो क्लोरोफिल जो होती है वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करती है, मतलब सन एनर्जी को एब्जॉर्ब करके Photosynthesis प्रोसेस को इनेबल करती है, मतलब उस प्रोसेस को करने में हेल्प करती है। मींस कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो ग्लूकोज फॉर्म करता है, मतलब कंबाइन होके जो ग्लूकोज फॉर्म करता है, उसके लिए एनर्जी कहाँ से आती है? वो क्लोरोफिल जो है वो सनलाइट या फोटो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और उस सप्लाइड फोटो एनर्जी की वजह से ही कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का कॉम्बिनेशन होता है और ग्लूकोज फॉर्म होता है। तो इस तरीके से क्लोरोफिल हेल्प करता है Photosynthesis में। नेक्स्ट, सनलाइट का Photosynthesis में क्या रोल हुआ? तो सनलाइट का यही रोल हुआ कि ये क्या होता है, ये फोटो एनर्जी जो सनलाइट से एनर्जी मिलती है वो फोटो एनर्जी होती है और वो प्लांट के अंदर केमिकल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाती है। मतलब कि जो सनलाइट है, सनलाइट के अंदर भी क्या है, फोटो एनर्जी है, और वो फोटो एनर्जी को ये लीव्स के अंदर जो क्लोरोफिल प्रेजेंट है वो उसको केमिकल एनर्जी के फॉर्म में, केमिकल एनर्जी के फॉर्म में मतलब फूड के फॉर्म में वो स्टोर कर देता है। फूड क्या है, केमिकल एनर्जी है, ठीक है, जिससे प्लांट्स को भी, एनिमल्स को भी एनर्जी मिलती है। तो क्या है, उसने जो आप सनलाइट है, सनलाइट की जो फोटो एनर्जी है वो क्लोरोफिल क्या करता है, क्लोरोफिल उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तो इस तरीके से सनलाइट का Photosynthesis में बहुत बड़ा रोल है। तो इस तरीके से हमने सारी कंडीशंस देखी कि किस तरीके से लीव्स जो हैं स्टोमेटा के थ्रू गैसेस एक्सचेंज करती हैं, फिर वाटर किस तरीके से एब्जॉर्ब होता है और क्लोरोफिल का क्या रोल है Photosynthesis, Photosynthesis करवाने में, या कह सकते हैं फोटो एनर्जी को एब्जॉर्ब करने में, और सनलाइट का क्या रोल है।
तो बच्चों, आपने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की लीव्स भी होती हैं। जैसे आपने बहुत सारे प्लांट्स जो टाइनी प्लांट्स होते हैं उनके टिप पे जो नई नई लीव्स, टाइनी लीव्स निकली होती हैं उनमें रेडिश कलर होता है। और बहुत सारे डेकोरेटिव प्लांट्स होते हैं जिसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स होते हैं, जैसे करोटन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के होते हैं, कोई वायलेट कलर के होते हैं और कोई येलो कलर के होते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की लीव्स ये किस तरीके से Photosynthesis करती हैं? तो ऐसा होता है कि इन प्लांट्स के अंदर डिफरेंट कलर के पिगमेंट्स ज्यादा होते हैं, जिसकी वजह से वो ग्रीन कलर के पिगमेंट को हाइड कर देते हैं। मतलब उसके अंदर भी क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और वो भी Photosynthesis में पार्ट लेते हैं, Photosynthesis करते हैं, फूड मेकिंग प्रोसेस करते हैं, बट उनमें अदर कलर्स के पिगमेंट जो होते हैं वो उसको कवर कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो विजिबल नहीं होता। डार्क कलर्स हमें ज्यादा विजिबल होते हैं और ग्रीन कलर हमको ज्यादा विजिबल नहीं होता है, लेकिन वो भी उसी तरीके से Photosynthesis करते हैं जैसे नॉर्मल ग्रीन लीव्स करती हैं या नॉर्मल ग्रीन प्लांट्स करते हैं। कुछ प्लांट्स में लीव्स के अलावा भी Photosynthesis प्रोसेस होती है। मींस जैसे डेजर्ट प्लांट्स हो गए आपके, तो उनमें क्या होता है कि उनमें तो लीव्स है ही नहीं, तो उनमें क्या है, स्टेम और ब्रांचेस हैं, स्टेम है और उनके ब्रांचेस हैं, जिनमें कि ज्यादा अमाउंट में क्लोरोफिल, बहुत ज्यादा अमाउंट में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और ये फ्लैशी होते हैं अंदर से। आपने देखा है कि जितने भी कैक्टस हैं ये सब क्या होते हैं, अंदर से फ्लैशी होते हैं, उसके ऊपर स्पाइंस होते हैं। और क्यों स्पाइंस होते हैं, इन पे जो कवरिंग होती है वो हार्ड होती है, स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं to reduce the transpiration. Transpiration process को रिड्यूस करने के लिए इनमें ऐसा स्ट्रक्चर होता है। क्यों ट्रांसपिरेशन को रिड्यूस करना होता है? क्योंकि ये डेजर्ट प्लांट है, यहाँ पे वाटर की स्कैर्सिटी होती है, तो वाटर की स्कैर्सिटी को फुलफिल करने के लिए मीन्स इनका वाटर जो है वो ज्यादा ट्रांसपिरेशन ना हो उसमें, तो इसलिए उनका स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि उनका स्टेम जो होता है वो फ्लैशी होता है, डार्क ग्रीन कलर का होता है और वो Photosynthesis में पार्ट लेता है। मतलब स्टेम, स्टेम के अंदर ब्रांचेस होती हैं, वो सब Photosynthesis में पार्ट लेती हैं। और आपने देखा होगा कुछ टाइनी प्लांट्स होते हैं, उनके भी स्टेम ग्रीन होते हैं। आपने देखे होंगे जो ब्रांचेस होते हैं उनके टिप पार्ट वो भी ग्रीन होते हैं, क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा Photosynthesis कर सके, ज्यादा से ज्यादा फूड मेकिंग कर सके और उसके बाद उनकी ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ हो सके। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो नॉर्मल ग्रोइंग, जो न्यूली बॉर्न प्लांट्स होते हैं वो पूरे ग्रीन होते हैं और जैसे जैसे वो बड़े होते हैं उनके स्टेम जो होते हैं वो डार्क होते जाते हैं और क्या होता है, वो डार्क स्टेम जो है ब्राउन हो जाता है और सिर्फ लीव्स ही, क्योंकि उस समय क्या होता है जब टाइनी होता है तो उसमें लीव्स की संख्या कम है, लीव्स का काउंट कम है, जिससे उनको और ग्रोथ ज्यादा करनी है उनको, तो इसलिए उनमें Photosynthesis ज्यादा करने की जरूरत होती है, इसलिए स्टेम भी पार्ट लेता है, स्टेम भी ग्रीन होता है और वो भी पार्ट लेता है Photosynthesis प्रोसेस में। और फिर जैसे जैसे प्लांट बड़ा होता है उसमें नंबर ऑफ लीव्स बढ़ जाती है। उसके बाद स्टेम को Photosynthesis करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। उस समय स्टेम को क्या होता है, उन लीव्स को कैरी करने की जरूरत होती है, तो इसलिए स्टेम हार्डन हो जाता है और ब्राउन हो जाता है। तो इस तरीके से प्लांट्स के अंदर डिफरेंट तरीके से चेंजेस। आपने पॉन्ड्स की सरफेस पे स्लाइमी ग्रीन कलर के पैचेस देखे होंगे और ये क्या होते हैं, ये एल्गी होते हैं, ये प्लांट लाइक ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि पूरी तरीके से डेवलप प्लांट नहीं कहलाएंगे क्योंकि इनमें प्रॉपर रूट नहीं होता है, स्टेम नहीं होती, लीव्स नहीं होती, लेकिन इनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, फूड प्रोड्यूस करने की इनमें कैपेबिलिटी होती है, मीन्स ये Photosynthesis करते हैं जस्ट लाइक प्लांट, और इसीलिए ये प्लांट कहलाते हैं। बच्चों, आप सभी ने देखा कि Photosynthesis प्रोसेस में ग्लूकोज फॉर्म होता है और इस ग्लूकोज के अंदर मेन एलिमेंट्स कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। अब ये ग्लूकोज जो है फूड के फॉर्म में कैसे इकट्ठा होता है प्लांट्स के अंदर, तो कुछ प्लांट्स में ये स्टार्च के फॉर्म में कलेक्ट होता है, कुछ प्लांट्स में ये फैट के फॉर्म में कलेक्ट होता है और कुछ में ये प्रोटीन्स और विटामिन्स भी फॉर्म करते हैं। तो ये कैसे फॉर्म करते हैं, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि स्टार्च कैसे फॉर्म होता है। क्योंकि ग्लूकोज जो Photosynthesis प्रोसेस में बना है वो नेचुरली कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, मतलब एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना लेता है। मींस बहुत सारे ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन हो जाते हैं और एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना लेते हैं जिसको हम स्टार्च बोलते हैं। और ये प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स में कलेक्ट हो जाता है, जैसे कि रूट्स, स्टेम, लीव्स, सीड्स, इन सब में कलेक्ट हो जाता है। और ये मेनली जो है ग्रेन्स के अंदर जैसे वीट, राइस और स्टार्च के फॉर्म में इनमें जो है रिच अमाउंट में पाया जाता है। पोटैटो, कैरेट प्लांट्स में जो है फ्रूट्स के अंदर स्टोर हो जाता है। तो इस तरीके से ये डिफरेंट पार्ट्स में कलेक्ट हो जाता है। फिर हम देखेंगे ऑयल्स कैसे बनते हैं। जब सिंपल कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज जो है ये Photosynthesis में बनता है तो उसके बाद ये ऑयल सीड्स के अंदर ऑयल के फॉर्म में कलेक्ट हो जाता है और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्म करता है। मतलब यही ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन होके और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्म कर लेते हैं तो फैट फॉर्म होता है। और जिसमें कि जो है लॉट्स ऑफ कह सकते हैं कि मॉलिक्यूल्स जब ये ब्रेक डाउन होता है तो lot of molecule of glucose जो है निकलते हैं। तो मीन्स ये भी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स के कंबाइन होने से और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्म होने से ये फैट बनते हैं और ये ऑयल सीड्स के अंदर कलेक्ट हो जाते हैं, स्टोर हो जाते हैं, जैसे सनफ्लावर के सीड के अंदर, मस्टर्ड सीड के अंदर और पीनट्स के अंदर। तो इस तरीके से इनमें ये कलेक्ट हो जाता है। उसी तरीके से अच्छा, एक चीज इसमें स्पेशली देखेंगे कि ये दोनों जो मॉलिक्यूल, ये दोनों चीजें जो बनी है वो उनमें मेन एलिमेंट्स क्या है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। लेकिन जब प्रोटीन फॉर्म होता है तो क्या होता है, उसमें एक और एलिमेंट ऐड ऑन हो जाता है, carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Nitrogen भी ऐड ऑन हो जाता है और नाइट्रोजन के मिलने से ये अमीनो एसिड्स फॉर्म होते हैं और मतलब, मतलब नाइट्रेट मिनरल्स जो हैं उनके जुड़ने से, ठीक है, नाइट्रेट मिनरल्स के जुड़ने की वजह से इनमें अमीनो एसिड्स फॉर्म होते हैं और ये अमीनो एसिड्स क्या बनाते हैं, प्रोटीन फॉर्म करते हैं और ये प्लांट्स के अंदर इकट्ठा हो जाते हैं, फूड के फॉर्म में स्टोर होते हैं। उसी तरीके से प्लांट्स के अंदर विटामिन्स को फॉर्म करने की कैपेबिलिटी भी होती है और डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स, डिफरेंट मिनरल्स के मिलने से प्लांट्स के अंदर डिफरेंट विटामिन्स भी फॉर्म होते हैं और ये विटामिन्स जो है वो प्लांट्स जो है प्रोड्यूस करते हैं और फ्रूट के अंदर, वेजिटेबल्स के अंदर, सीरियल्स के अंदर इनको स्टोर कर देते हैं। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि Photosynthesis की हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस है। Photosynthesis की इंपॉर्टेंस क्या हुई कि सबसे पहले तो ये ह्यूमंस को या कह सकते हैं कि एनिमल्स को फूड प्रोवाइड करते हैं। प्लांट्स Photosynthesis के द्वारा एनिमल्स को फूड प्रोवाइड करने का काम करते हैं। दूसरा क्या करते हैं, Photosynthesis प्रोसेस के द्वारा ऑक्सीजन गैस एयर के अंदर पुट ऑन होती है, मतलब ऑक्सीजन के बैलेंस को मेंटेन रखने का काम करते हैं। जो ऑक्सी जो कार्बन डाइऑक्साइड एनिमल्स ने प्रोड्यूस करी है उसको ये फिर से ऑक्सीजन में रिटेन कर देते हैं, ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देते हैं। देखेंगे other modes of nutrition in plant. बहुत सारे प्लांट्स ऐसे हैं जिनमें क्लोरोफिल नहीं प्रेजेंट होता है, मीन्स उनमें ग्रीन पिगमेंट नहीं प्रेजेंट होता है, जिससे वो Photosynthesis नहीं कर सकते। तो ऐसे प्लांट्स जो हैं वो Parasites कहलाते हैं, जैसे कि कस्कुटा, आप फिगर में देख पा रहे हैं कि कस्कुटा प्लांट। तो ये क्या करता है, ये किसी होस्ट के ऊपर, किसी दूसरे प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करता है न्यूट्रिशन के लिए। उसके बॉडी के अंदर कुछ शकर्स टाइप के स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, आपको दिख रहे होंगे, ये शकर्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये देखिए, ये पॉइंटेड दिख रहे हैं, ये शकर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि होस्ट प्लांट के अंदर इंसर्ट हो जाते हैं और ये होस्ट प्लांट्स के न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते रहते हैं और उससे न्यूट्रिशन को पूरा करते रहते हैं। तो इस तरीके से होस्ट प्लांट के ऊपर ये न्यूट्रिशन के लिए डिपेंड करते हैं और ऐसे प्लांट्स कहलाते हैं Parasites, जैसे फॉर एग्जाम्पल कस्कुटा, जिसको हम अमरबेल भी कहते हैं।
Saprophytes फूड के लिए डेड और डिकेइंग मैटर के ऊपर डिपेंड करते हैं, जो सड़ी गली चीजें पड़ी हुई होती हैं उन पे डिपेंड करते हैं फूड के लिए। और फंजाई जैसे कि ब्रेड के ऊपर लगने वाली फंगस जिसको हम फफूंद जिसको मोल्ड बोलते हैं, और ईस्ट, ये सारे क्या हैं, Saprophytes हैं और ये डेड डिकेइंग मैटर के ऊपर जो है ये ग्रो करते हैं। और ये किस तरीके से क्या करते हैं, ये जो है Nutrition लेते हैं इससे, तो क्या करते हैं सैप्रोफिटिक प्लांट्स जो होते हैं वो एक तरह का डाइजेस्टिव जूस रिलीज करते हैं डेड और डिकेइंग मैटर के ऊपर, ठीक है, जिससे क्या हो जाता है वो डेड डिकेइंग मैटर जो है वो सोल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, डिसॉल्व टाइप का हो जाता है। और जब ये सोल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है तो ये इसके इसके अंदर प्रेजेंट Nutrition को एब्जॉर्ब कर लेते हैं सोल्यूशन फॉर्म में, और ये मोड ऑफ Nutrition जो है वो सैप्रोफिटिक मोड ऑफ Nutrition कहलाता है। सैप्रोफिटिक मोड ऑफ Nutrition क्या होता है, डेड और डिकेइंग मैटर के अंदर क्या होता है, ये एक डाइजेस्टिव जूस रिलीज करते हैं जिससे ये लिक्विफाई हो जाता है, मीन्स ये सॉल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट होता है और इसको ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और ये प्रोसेस क्या कहलाती है, सैप्रोफिटिक Nutrition कहलाती है। प्लांट वो प्लांट होते हैं जो फूड स्पेशली इंसेक्ट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, वो कहलाते हैं Insectivorous Plants. तो इनको कार्निवोर कहा जाता है और ये स्पेशलाइज्ड Leaves होती हैं इनके अंदर जो कि इंसेक्ट्स को कैच करने में, ऊपर लिड प्रेजेंट होता है, इनमें स्लाइमी लिक्विड प्रेजेंट और एक स्मेल होती है इनमें इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने का काम, इंसेक्ट इनमें अट्रैक्ट हो जाता है तो ये लिड क्लोज हो जाता है और इसके अंदर इंसेक्ट ट्रैप हो जाता है और इसके अंदर डाइजेस्टिव रिलीज करते हैं ये, और इसके अंदर प्रेजेंट नाइट्रोजन एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मेनली ये इंसेक्टिवोर क्यों, तो वो इसलिए होते हैं क्योंकि ये ऐसी सॉइल के अंदर पाए जाते हैं जहां पे नाइट्रोजन की स्कैर्सिटी होती है, मींस दलदली एरिया या ऐसे एरियाज जहां पे सॉइल में नाइट्रोजन बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं है। तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए आपने देखा कि प्लांट्स को मिनरल के फॉर्म में नाइट्रोजन चाहिए, नाइट्रोजन चाहिए होता है ग्रो करने के लिए, के लिए प्लांट्स को फूड फॉर्मेशन के लिए नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट होती है और ये सॉइल से मिल नहीं सकता, प्रेजेंट नहीं है, तो ये इनमें स्पेशलाइज स्ट्रक्चर होते हैं जिसकी वजह से ये इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करते हैं, इंसेक्ट्स को कैच करते हैं और उनसे ये अपनी नाइट्रोजन की जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करते हैं। इनके एग्जाम्पल्स हैं pitcher plant, sundew, Venus fly trap.
Symbiotic Plants. तो Symbiotic Plants वो प्लांट्स होते हैं, मतलब डिफरेंट स्पीसीज के प्लांट्स जब एक दूसरे के ऊपर न्यूट्रिशन के लिए डिपेंड करते हैं तो ऐसे प्लांट्स Symbiotic प्लांट कहलाते हैं। और उनके बीच में ये जो फूड ऑब्टेनिंग, ऑब्टेन करने का जो प्रोसेस है वो सिम्बायोसिस कहलाता है। जैसे कि लाइकेंस के अंदर, लाइकेंस किन्हें कहते हैं? ये लाइकेंस कहते हैं एल्गी और फंजाई के ग्रुप को। जब एल्गी और फंजाई एक दूसरे के साथ में जो है एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करती हैं न्यूट्रिशन के लिए, कैसे डिपेंड करती हैं एक दूसरे के ऊपर न्यूट्रिशन के लिए? तो जो एल्गी होता है वो ग्रीन कलर का होता है, तो ये क्या करता है, ये Photosynthesis कर लेता है और Photosynthesis करता है। उसी तरीके से जो फंगस होता है वो नॉन ग्रीन प्लांट है, ये सैप्रोफिटिक है, ठीक है। तो ये दोनों एक, या वो तो Photosynthesis कर नहीं सकता, तो इस तरीके से ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। फंगस क्या करता है, एल्गी सेल्स को होल्ड करने में हेल्प करता है, मैट लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म कर लेता है जिसमें कि एल्गी ग्रो कर पाते हैं, डेवलप कर पाते हैं, उस पर उनको बेस मिल जाता है, ठीक है। वेब लाइक हाइफी बना देता है, मतलब वेब लाइक स्ट्रक्चर बना देता है जिसपे एल्गी जो है ग्रो कर पाते हैं। उसी तरीके से फंगस क्या है, फंगस नॉन ग्रीन है, तो उसको फूड मेकिंग प्रोसेस वो कर नहीं सकता, तो इसलिए वो किस पे डिपेंड करता है, एल्गी पे डिपेंड करता है। तो इस तरीके से दोनों एक दूसरे की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं और इस तरीके से जो प्लांट्स एक दूसरे की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं तो ऐसे प्लांट्स कहलाते हैं Symbiotic Plants. और इन दोनों के ग्रुप को, मतलब इन दोनों की सिम्बायोसिस और फंगस की जो आपकी इसकी जो सिम्बायोसिस है उसी को हम लाइकेंस बोलते हैं, मतलब एल्गी और फंगस के ग्रुप को हम लाइकेंस बोलते हैं। उसी तरीके से और भी जगहों पे जो है इस तरीके की सिम्बायोसिस देखी जाती है। जैसे आपने पढ़ा था जो पल्सेस वाले प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स में राइजोबियम बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है। जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं, मींस पल्सेस के जो प्लांट्स होते हैं, उनको नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है होती है। अभी मैंने आपको बताया, अभी जस्ट बताया कि जो है प्लांट्स को प्रोटीन फॉर्म करने के लिए नाइट्रोजन की ज्यादा अमाउंट में रिक्वायरमेंट होती है। पल्सेस में तो ज्यादा न्यूट्री ज्यादा नाइट्रोजन होता है, मतलब होता है, मतलब उनको ज्यादा नाइट्रोजन की जरूरत होगी। ये क्या होता है कि ये लेग्यूमिनस बैक्टीरिया इनकी रूट्स पे ग्रो करने लगते हैं, रूट नोड्यूल्स के फॉर्म में ये नाइट्रोजन इकट्ठी करते हैं। और बैक्टीरिया फूड कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, प्लांट से फूड ऑब्टेन करते हैं। तो इस तरीके से दोनों एक दूसरे की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं। मतलब बैक्टीरिया को फूड कहाँ से मिलता है? पल्सेस से मिलता है, पल्सेस के रूट से मिल जाता है, लेग्यूमिनस प्लांट्स के रूट से मिल जाता है। और ये उसके बदले में इसको क्या देते हैं? जो राइजोबियम बैक्टीरिया है वो इसके बदले में इसको नाइट्रोजन देते हैं ज्यादा अमाउंट में। मीन्स ये रूट नोड्यूल्स फॉर्म कर देते हैं, मतलब रूट्स के ऊपर छोटे छोटे गोल गोल स्ट्रक्चर बन जाते हैं जिसके अंदर एक्स्ट्रा अमाउंट में नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, जो कि पल्सेस को, पल्सेस प्लांट्स को या कह सकते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स को पल्सेस के सीड्स को फॉर्म करने के लिए extra amount of nitrogen provide करता है। मीन्स इनके बीच में भी सिम्बायोसिस होती है। तो सिम्बायोसिस के क्या एग्जाम्पल्स हुए? फर्स्ट तो लाइकेन हो गया। लाइकेन किसका ग्रुप है? एल्गी और फंजाई का ग्रुप है। और उसी तरीके से लेग्यूमिनस प्लांट्स और राइजोबियम बैक्टीरिया का ग्रुप भी क्या कहलाएगा? सिम्बायोसिस कहलाएगी इनके बीच में। इतने टॉपिक्स आप सभी को अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और बचे हुए टॉपिक्स को हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे।